नमस्कार नेक्स्ट नाइन नियूज देख रही है आप और मैं हूँ आपके साथ प्रज्यास सेंग है दिली के मुख्यमंत्री और आप सयोजक अर्विद के जिवाल और सांसद सज्य सिंग को पीए मोधी की सैशनिक डिगरी से संबंध मामले में अब एहमदाबाद की एक अदालत ने दिली के मुख्यमंत्री अर्विद के जिवाल और राज्य सभासांसा सज्य सिंग की उन अर्जियों को खारच कर दिया जिसमें प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी की सेक्ष्णिक डिगरी के संबंध में टिपडियों को लेकर उनके खिलाफ दायर मानहानी मामले में कारवाई में स्थगन का अनुरोध किया गया था अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट एस जे पांचाल ने आम आदमी पार्टी के नेताओ की तरफ से उनके वकीलों द्वारा दायर स्थगन अर्जियों को खारच कर दिया है अदालत ने केजरिवाल की धारा 197 के तहत मन्जूरी के बिना उन पर मुकदमा नहीं चलाया जा सकता क्योंकि वे लोक सेवक हैं दोनों नीता प्रधान मंत्री मोदी की डिगरी के संबंध में अपने बातों को रख रहे थे जिस पर आपको बता दे कि उनके खिलाफ मन हानी का मामला दर्श कराए गया क केजरिवाल और संचे सिंग नहीं साधार पर मामल में स्थगन की मांग करते हुए उन अरजियों को दायर किया था कि समन को चुनोती देने वाली उनकी याचिका गुजुरात हाई कोट के समक्ष लंबित है और अगले साल फरवरी में सुनवाई की संभावना है और इसी लि को अब खारिच कर दिया गया है ऐसे में देखना होगा कि आखिरकार अदालत का क्या फैसला इस पूरे मामले को लेकराता है दरसल आपको बता दे कि अरविन के जिवाल और संजे सिंग की ओर से कहा गया कि अपमान जनक शब्दों का इस्तमाल आधिकारिक कारिये के निर्व प्षित रख लिया है और अब ऐसे में देखना होगा कि अदालत का आखिरकार आज फैसला कि आता है फिलाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही बागी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइम नियुग